हेलो दोस्तों, आप सभी का All About Socius में स्वागत है और ये समाजशास्त्र की इग्नू सीरीज है और इसमें आज से हम लोग एक नए विचारक या ये कह लें कि एक महत्वपूर्ण विचारक के बारे में चर्चा करने वाले हैं। इनका नाम है a.r. radcliffe brown और ये आप सभी को पता है कि समाजशास्त्र का चाहे वो कोई भी एग्ज़ाम हो, किसी भी एग्ज़ाम की बात कर ले, चाहे वो पीजीटी होता है, चाहे वो नेट का एग्ज़ाम हो, चाहे असिस्टेंट प्रोफेसर का हो, चाहे सीयूईटी का हो, चाहे समाजशास्त्र से संबंधित कोई भी पीएचडी से, एमए से, बीए से कोई भी संबंधित एग्ज़ाम हो, radcliffe brown जो हैं वो अपने आप में एक महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। तो आज से हम लोग इग्नू के रेफरेंस में कि आखिर में इग्नू के बुक में radcliffe brown के बारे में क्या कहा गया है उसको हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। तो आज सबसे पहला जो लेक्चर है वो ये है कि उनका जीवन परिचय हम लोग समझेंगे कि आखिर में radcliffe brown का जीवन कैसा था, उन्होंने कौन-कौन से महत्वपूर्ण काम किए थे, कहाँ-कहाँ की यात्राएं की थी, ये सब हम लोग समझेंगे। और यहाँ पे मैं ये बता देना चाहती हूँ कि हमें सिर्फ radcliffe brown के कॉन्सेप्ट्स या फिर उनकी कुछ बुक्स हम लोग समझ लेंगे, रट लेंगे, वो महत्वपूर्ण नहीं है, बल्कि radcliffe brown अपने आप में क्या व्यक्तित्व थे उसको समझना हमें ज़रूरी है। अगर हम radcliffe brown को समझ लेंगे तो उनके कॉन्सेप्ट्स, उनके बुक्स बहुत ही आसानी से समझ जाएंगे, क्योंकि हम सिर्फ कॉन्सेप्ट्स और बुक को रट के कोई भी एग्ज़ाम नहीं निकाल सकते हैं। radcliffe brown के जीवन में कौन-कौन सी घटनाएं घटी, वो किन-किन विचारकों से प्रभावी हुए और जो व्यक्ति अपने जीवन में विभिन्न पहलुओं से प्रभावित होता है वही उसका विचार बनता है। तो इसलिए हम लोग radcliffe brown के आजीवन परिचय को समझेंगे और फिर उसके बाद से एक एक करके जो इनके कॉन्सेप्ट्स हैं उसको हम लोग डिटेल में समझने वाले हैं। अगर जीवन परिचय की बात करें तो सबसे पहले इनका जीवन काल देख लेते हैं। 1881 से 1955 का जो टाइमलाइन है ये radcliffe brown का है। अल्फ्रेड रेजिनाल्ड radcliffe brown ये इनका कंप्लीट नेम है, जो कि a.r. radcliffe brown या फिर radcliffe brown के नाम से हम लोग इन्हें जानते हैं। इनका जन्म 17 जनवरी 1881 को इंग्लैंड बर्मिंघम में हुआ था। तो यहाँ पे एक फैक्ट्स आप लोगों को मिल रहा है कि जो radcliffe brown है वो एक ब्रिटिश नृशास्त्री रहे हैं या फिर वो इंग्लैंड से संबंधित रहे हैं। तो इस प्रकार से आप लोगों को ये फैक्ट यहाँ पे मिल रहा है। और उनकी जो डेथ की बात करें, मृत्यु की बात करें, तो वो 24 अक्टूबर 1955 को ग्राहम्सटाउन दक्षिण अफ्रीका में हुआ था। तो यहाँ पे अगर आप लोग एक मैप देखिए तो ये इनका जन्म तो जो है यहाँ यूके में हुआ था, यूके ब्रिटेन, जो भी आप लोग इसे मान सकते हैं, इसमें ही कई सारे तीन पार्ट्स में लगभग ये बटा हुआ है यूके जो है। तो यहाँ पे इनका जन्म स्थान है और इनकी जो मृत्यु है ये आप लोग अफ्रीका का सबसे निचली छोर दक्षिण अफ्रीका आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे इनकी डेथ हुई थी। तो अब ये सफ़र इनका कैसा रहा कि ये कैसे यूके से और साउथ अफ्रीका अर्थात दक्षिण अफ्रीका का सफ़र करते हैं, जन्म वहाँ पे है, मृत्यु यहाँ है, तो इनके जीवन परिचय में हम लोग समझेंगे। कैम्ब्रिज में वह दो नृशास्त्रियों डब्ल्यू एच रिवर्स तथा ए सी हैडन के संपर्क में आए थे। मैं जो भी इनके जीवन परिचय में दिया है उसमें जो महत्वपूर्ण फैक्ट्स हैं उसको मैंने यहाँ पे मेंशन किया है, साथ में मैं इससे रिलेटेड जो भी संबंधित जो घटनाएं हैं उसको भी मैं चर्चा कर लूँगी। तो कैम्ब्रिज में ये गए थे पढ़ने के लिए, वहाँ पे जब ये नैतिक विज्ञान, इन्होंने नैतिक विज्ञान वहाँ पे एक ट्रिनिटी कॉलेज है जो कि इसी से जुड़ा हुआ है कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से, तो वहाँ पे ये नैतिक विज्ञान से अपनी पढ़ाई कर रहे थे, मास्टर डिग्री कर रहे थे। और वहाँ पे ये दो नृशास्त्री जो हैं अर्थात एथनोलॉजिस्ट डब्ल्यू एच रिवर्स और ए सी हैडन के ये संपर्क में आए थे और इन दोनों विद्वानों ने अट्ठारह सौ अंठानवे में टोरेस स्टेटस के ऐतिहासिक अभियान में भाग लिया था। अगर आप लोग मेरा पहली बार लेक्चर सुन रहे होंगे तो हो सकता है कि आप लोगों को ये नाम नया लग रहा होगा कि टोरेस स्टेटस क्या है या फिर टोरेस स्टेटस का ऐतिहासिक अभियान आखिर में क्या था। तो मैं यहाँ बता देना चाहती हूँ कि इनसे पहले के अर्थात radcliffe brown से पहले के जो विचारक रहे मैलिनोस्की, उनके जब हम लोग जीवन परिचय को समझ रहे थे तो उस समय इसकी ऑलरेडी हम लोग चर्चा कर चुके हैं, जिनमें W H Rivers, A C Hayden और भी अन्य विभिन्न विचारक थे जो कि टोरेस स्टेटस के ऐतिहासिक अभियान में भाग लिए थे। अब ये टोरेस स्टेटस का ऐतिहासिक अभियान आखिर में क्या है, तो इसके लिए मैं यहाँ पे फिर से एक बार एक्सप्लेन करना, क्योंकि बहुत लंबा हो जाएगा लेक्चर, तो मैं उचित नहीं समझती हूँ। बेहतर है कि आप लोग मेलिनोस्की के जो लेक्चर्स हैं, जैसे कि उनका जो जीवन परिचय है और फिर उनके और भी बहुत सारे जो कि संस्कृति की उन्होंने क्या अवधारणा दी है या फिर अन्य जो कॉन्सेप्ट्स हैं, तो उसको आप लोग समझ लीजिएगा। वहाँ पे आप लोगों को टोरेस स्टेटस के ऐतिहासिक अभियान के बारे में पता चल जाएगा। वो पूरा एक कई विचारकों का ग्रुप था जो कि निकला था इस अभियान पे, और वहाँ से एक जो क्षेत्रीय शोध की जो एक कहेंगे परंपरा वो प्रारंभ हुई थी, तो इसको आप लोग वहाँ से कवर कर सकते हैं।
अंडमान द्वीप में वो अट्ठा सॉरी 1908 में क्षेत्रीय शोध कार्य किए थे। तो इसके पहले की कहानी ये है कि 1906 में 1906 में चूँकि ये आप लोग एक माइंड मैप बना के समझिए तो आप लोगों को स्टोरी सारी समझ में आ जाएगी। बात 1906 की है कि जब इनको एक छात्रवृत्ति मिली थी और जो चूँकि ये इंग्लैंड से संबंधित हैं और इनको अंडमान द्वीप समूह पे आना था क्षेत्रीय शोध करने के लिए, जो कि भारत का एक हिस्सा है। तो यहाँ पे आप लोग ये समझिए कि 1906 में भारत जो था वो अंग्रेजी शासन के अधीन ही था, वहाँ हमारे भारत में अंग्रेज़ों का शासन था। तो उस समय इंग्लैंड से उनको भेजा गया और यहाँ पे जो अंग्रेजी भारतीय जो सरकार थी उसने भी सहायता की थी उनकी कि आप अंडमान पे जाइए और जाके वहाँ पे क्षेत्रीय शोध कार्य कीजिए। तो ये 1906 में शुरू हुआ था, जबकि 1908 तक ये यहाँ पे क्षेत्रीय शोध कार्य किए थे। अब बात 1910 में radcliffe brown पुनः क्षेत्रीय शोध कार्य के लिए पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया चले गए। तो ये निकल के आता है कि इन्होंने 1908 तक तो अंडमान द्वीप समूह पे किया। अब आप लोगों को एक बार मैं और मैप दिखा दूंगी, आप लोगों के माइंड में सेट हो जाना चाहिए। ये भारत है, आप लोगों को ये पीले कलर में भारत दिख रहा है। यहाँ पे आप लोगों को छोटे-छोटे पार्ट्स में अंडमान द्वीप समूह दिखेगा जो भी यहाँ पे है। तो ये आए थे अंडमान में क्षेत्रीय शोध कार्य करने 1908 में। 1908 तक इन्होंने किया था, 1906 में ये आ गए थे, 1908 तक इन्होंने किया था। 1910 में ये एक बार फिर से इन्होंने क्षेत्रीय शोध कार्य किया, फिर से ये यूके चले जाते हैं और यूके से ये फिर 1910 में ऑस्ट्रेलिया आ जाते हैं एक बार फिर से क्षेत्रीय शोध कार्य करने के लिए। अब यहाँ पे है देखिए आप लोग कि लेकिन ये ऐसा माना जाता है, कहा जाता है कि ऑस्ट्रेलिया में किसी प्रशिक्षित सामाजिक नृशास्त्री द्वारा किया जाने वाला यह पहला अध्ययन था। तो radcliffe brown यहाँ पे इम्पॉर्टेंट हो जाते हैं, क्योंकि आप लोगों को पता है कि मलिनोस्की ने भी ऑस्ट्रेलिया का अध्ययन किया था। वहाँ पे उन्होंने ट्रोबियन जो आइलैंड था उसका अध्ययन इन्होंने किया था। किसने? मलिनोस्की ने। लेकिन radcliffe brown भी ऑस्ट्रेलिया जाते हैं, लेकिन उन दोनों में डिफरेंस क्या है, अंतर क्या है कि ऑस्ट्रेलिया में किसी ट्रेंड जो एथनोलॉजिस्ट था, कोई प्रशिक्षित सामाजिक नृशास्त्री द्वारा किया जाने वाला यह पहला अध्ययन था।
यहाँ पे आप लोगों को ये पॉइंट ज़रूर याद रखना चाहिए कि अगर अगर एग्ज़ाम में ये पूछ दिया जाए कि ऑस्ट्रेलिया में किसी प्रशिक्षित नृशास्त्री द्वारा अध्ययन जो किया गया था तो वो नृशास्त्री कौन था, ये radcliffe brown हो जाते हैं। 1920 में उनको केप टाउन विश्वविद्यालय में सामाजिक नृशास्त्र की प्रथम पीठ का अध्यक्ष नियुक्त किया गया था। ये एक इम्पॉर्टेंट घटना है, लेकिन इसके पहले की कहानी बताती हूँ कि जब ये ऑस्ट्रेलिया में तो इन्होंने अध्ययन किया, फिर से ये इंग्लैंड चले जाते हैं। प्रथम विश्व युद्ध के समय ये ऑस्ट्रेलिया फिर से आते हैं, वहाँ पे एक अध्यापक की तरह ये पढ़ाते हैं, लेकिन उन उसी समय में इनका एक जो टाइम पीरियड आप लोग देख सकते हैं कि उनकी तबीयत ख़राब हो जाती है और फिर वो वहाँ से शिफ्ट हो जाते हैं दक्षिण अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में। यहाँ पे आप लोगों को दक्षिण अफ्रीका दिख रहा है, ये ऑस्ट्रेलिया है। ऑस्ट्रेलिया में प्रथम विश्व युद्ध के समय ये यहाँ आते हैं, यहाँ पे अपना अध्यापन का काम करा करते हैं, लेकिन जब इनकी तबीयत खराब होती है तो ये यहाँ से शिफ्ट हो जाते हैं साउथ अफ्रीका, अर्थात दक्षिण अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में ये वहाँ पे शिफ्ट हो जाते हैं। अब इसके बाद से ये वहाँ पे ही रहने लगते हैं 1920 में, वहीं पे केप टाउन में। ये जो आप लोगों को दिख रहा है यही कॉर्नर पे, किनारे पे यहाँ पे केप टाउन शहर है दक्षिण अफ्रीका में। तो ये केप टाउन में ही इनको जो, एक मिनट, हाँ, केप टाउन विश्वविद्यालय में इनको सामाजिक नृशास्त्र की प्रथम पीठ का अध्यक्ष नियुक्त किया गया और इसके बाद उन्होंने ऑस्ट्रेलिया, चीन, अमेरिका, इंग्लैंड, ब्राज़ील, मिस्र आदि देशों के विभिन्न विश्वविद्यालयों में अध्यापन कराया, अर्थात उन्होंने पढ़ाया था। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि जो radcliffe brown है उनका व्यक्तित्व कैसा है आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। उनकी विचारधारा जो है वो बिल्कुल एक क्रांतिकारी विचारधारा थी और इसी के कारण, उनके अपने विचारों के कारण ही इनको अनार्की ब्राउन कहा जाता था। तो इनका नाम अनार्की ब्राउन रखा गया था इनकी क्रांतिकारी विचारधारा के कारण। अब आप लोगों को यहाँ पे ये महसूस हो रहा होगा कि radcliffe brown किस प्रकार के व्यक्तित्व थे कि इन्होंने ऑस्ट्रेलिया, चीन, अमेरिका, इंग्लैंड, ब्राज़ील, मिस्र विभिन्न देशों में इन्होंने जाके अध्यापन का कार्य किया था।
इस प्रक्रिया में उन्होंने युवा नृशास्त्रियों की एक पूरी पीढ़ी को प्रशिक्षित किया था। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ से एक नया जो नृशास्त्र का पीढ़ी है वो प्रारंभ हो गया था और यही लोग आगे चलकर इस विषय के अग्रणी बने। इनमें अगर कुछ प्रमुख नाम देखें तो इवांस प्रिचर्ड, आप लोगों को पता होगा कि नूअर जनजाति जो सूडान की, वन मिनट, सूडान की नूअर लिख लीजिए, नूयर लिख लीजिए, जो भी है, नूअर जनजाति का इन्होंने अध्ययन किया था इवांस प्रिचर्ड ने। जैसे ही इवांस प्रिचर्ड का नाम आप लोगों के माइंड में आए, आप लोगों को सबसे पहले ये माइंड में आ जाना चाहिए कि सूडान है और सूडान में नूअर जनजाति का इन्होंने अध्ययन किया था। अब यहाँ पे आप लोगों को अगर मैप में देखिए, चूँकि ये भी अफ्रीका में ही पड़ता है, आप लोगों को आ, सूडान सूडान की एरिया ये आप लोगों को ये ग्रीन कलर में जो है, एक मिनट, हम्म, ये जो एरिया है ये सूडान है। तो सूडान में इन्होंने नूअर जनजाति का अध्ययन किया था। ये आप लोगों को मैं मानचित्र इसलिए बार-बार दिखाती हूँ क्योंकि आप लोगों को अभी ये माइंड में सेट हो गया कि अच्छा इन्होंने जो radcliffe brown थे ये इंग्लैंड से संबंधित थे, ओके। ऑस्ट्रेलिया ये गए थे, हाँ ये भी पता चल गया। इन्होंने अंडमान का अध्ययन किया था, ये भी पता चल गया। ये ऑस्ट्रेलिया से ये कुछ समय तक साउथ अफ्रीका में भी बिताए थे, ये भी आप लोगों को पता चल गया। साथ ही ये भी पता चल गया कि इनकी मृत्यु भी जो है चूँकि वहीं पे हुई थी तो ये साउथ अफ्रीका से भी संबंधित हैं। अब इनके शिष्य थे इवांस प्रिचर्ड और इवांस प्रिचर्ड जो हैं वो सूडान के नूअर जनजाति का अध्ययन किए थे। तो ये जो सारी कड़ी है एक दूसरे से जुड़ते हुए है, जब आप लोग ऐसे समझेंगे तो आप लोगों को हर एक जो फैक्ट्स है वो समझने में काफ़ी आसानी हो जाएगी। मेयर फोर्टिस, फ्रेड एगन, सॉल्टैक्स तथा अन्य विद्वानों के नाम उल्लेखनीय हैं जो कि इन्होंने उनको शिक्षित किया था। radcliffe brown नृशास्त्र को प्रमुख शैक्षणिक विषय का दर्जा दिलाने वाले सर्वाधिक प्रभावशाली व्यक्ति माने जाते हैं। तो ये दोस्तों radcliffe brown, ब्राउन से संबंधित कुछ फैक्ट्स थे, उनके जीवन से संबंधित कुछ फैक्ट्स थे जो कि हम लोगों ने समझा। अब उनकी कुछ महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं जिनका मैंने यहाँ पे इमेज भी मेंशन किया है, तो हम लोग इमेज के ही माध्यम से समझ लेंगे तो हम लोगों को ज़्यादा आसानी होगी और माइंड में एक छप जाएगा कि हाँ ये बुक इनकी है। तो इनकी कुछ प्रमुख पुस्तकों की अगर बात कर लें तो यहाँ पे आप लोग नाम भी देख सकते हैं, a r radcliffe brown, चूँकि ये थोड़ा सा हमको क्रॉप करना पड़ता है तो इमेज जो है वो ब्लर हो जाता है, इसलिए। बट फिर भी अगर हम लोग समझेंगे, जस्ट एक माइंड में एक इमेज जब बन जाएगा कि हाँ ये बुक इस टाइप की थी, अच्छा ये फला विचारक की बुक है। इनकी ये सबसे महत्वपूर्ण पुस्तक structure and function in primitive society, ये radcliffe brown की मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक में मानी जाती है, जो कि विभिन्न परीक्षाओं में पूछी जाती है, तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा। वहीं पे इनकी एक पुस्तक है द अंडमान आइलैंडर्स, तो इसको आप लोगों को याद करने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि ये बुक अपने आप में खुद बताती है कि अंडमान में इन्होंने इस इनका अध्ययन किया था। तो ये एक radcliffe brown की बुक है। एक और बुक है इनकी बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, टैबू करके, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ टैबू करके, ये इनकी बुक है, मैं हिंदी में भी लिख देती हूँ टैबू। तो टैबू करके भी radcliffe brown ने एक बुक लिखी है। अगली बुक अगर इनकी देखें तो the social anthropology of Radcliffe Brown, तो द सोशल एंथ्रोपोलॉजी अगर सिर्फ आप आ जाए तो भी ये radcliffe brown की बुक है। मेथड इन सोशल एंथ्रोपोलॉजी, ये भी radcliffe brown की बुक है। और यहाँ पे दो बुक और भी हम लोग देख लेते हैं। एक बुक है African system of kinship and marriage, तो आप लोगों को यहाँ पे ये भी समझ में आ गया कि चूँकि अफ्रीका में ये रहे थे तो radcliffe brown ने यहाँ पे भी कुछ अध्ययन किया था, जिस पे इनकी बुक का नाम है कि African system of kinship and marriage. तो इन्होंने यहाँ के नातेदारी और विवाह का क्या सिस्टम था अफ्रीका का, उस पे इन्होंने अध्ययन किया था। और मेथड इन सोशल एंथ्रोपोलॉजी, ये भी इनकी एक महत्वपूर्ण पुस्तक है। तो कुछ महत्वपूर्ण पुस्तकें थी जिनके बारे में हम लोग चर्चा किए, और अपने इसी radcliffe brown के ही कड़ी में हम लोग इनके क्या-क्या विचार रहे हैं, समाजशास्त्र में इन्होंने क्या-क्या योगदान दिए हैं, उसको हम लोग अपने अगले जो इग्नू सीरीज़ की लेक्चर है उसमें चर्चा करने करेंगे। तो उम्मीद है दोस्तों कि आप लोगों को मेरा लेक्चर पसंद आता होगा, और अगर पसंद आता है तो आप लोग हमें कमेंट करके ज़रूर बताया करिए, लाइक करिए, अपने दोस्तों में शेयर करिए। धन्यवाद।